बारह फरवरी 12 फरवरी 2023 को होती है KVS TGT science की एग्जामिनेशन, जिसमें कुल टीजीटी पोस्ट 3176 रहे और साइंस पोस्ट की अगर मैं बात करूं तो उसमें साइंस पोस्ट 304 रहे। अब इस एग्जामिनेशन में कितनी स्कोर आपकी रहे जिससे कि आप अपनी KVS TGT interview की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें, ये आज के इस वीडियो में मैं आपसे साझा करने जा रहा हूं। सबसे पहले एग्जामिनेशन की थोड़ी जानकारी मैं आपको दे दूं कि कुल मिला के इसमें दो पेपर होते हैं, जिसमें पहला पेपर साइंस का होता है 100 नंबर का और जनरल पेपर होती है 80 मार्क्स की, जिसमें अंग्रेजी 10 नंबर की, हिंदी 10 नंबर की, जनरल अवेयरनेस 10 नंबर की, साथ में कंप्यूटर साइंस रहती है जिसमें 5 सवाल रहते हैं, रीजनिंग रहता है 5 और सीडीपी के आपके 40 सवाल रहते हैं। तो कुल मिला के अगर हम देखें तो ये दो पेपर मिलके 180 नंबर की होती है। अब इसमें कितनी स्कोर आपकी इस साल रहनी चाहिए जिससे कि इंटरव्यू की प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। इस बार जो सवाल आया था टीजीटी साइंस में, उसमें फिजिक्स 60 से 65 प्रतिशत था, केमिस्ट्री 15 से 20 प्रतिशत था और बायोलॉजी 9 से 15 प्रतिशत पूछे गए थे। अब सवालों की डिफिकल्टी लेवल, एग्जामिनीज ने जैसा पेपर बनाया और जितने भी एग्जामिनीज ने जैसा पेपर दिया और एग्जामिनर जैसा पेपर बनाए थे, उसके आधार पे जो कट ऑफ डिसाइड किया गया है इस साल के लिए इंटरव्यू के लिए, है ना, कि मतलब इतनी कट ऑफ हो तो आप एकदम फ्री होकर इंटरव्यू के लिए रेडी हो जाए कि आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जा रहा है। जनरल के लिए मैं बता दूं मिनिमम कट ऑफ 120 रहेगी, highest will be 135। For OBC it will be 118, highest cut off is 130 plus. SC category के लिए 115 मिनिमम स्कोर रहना चाहिए और एसटी के लिए 110 प्लस, है ना। मतलब इतने के बीच में अगर आपकी स्कोर लाई कर रही है तो आप निश्चित रहें कि आपकी कॉल इंटरव्यू के लिए तय है और आप अपनी तैयारी जिस भी ऑर्गेनाइजेशन के साथ आपको करना है तुरंत स्टार्ट कर दें। अब कुछ कारक यानी फैक्टर्स जिसके ऊपर ये इंटरव्यू या टीजीटी के पोस्ट डिपेंड करते हैं। सबसे पहले कि total number of seat intake इस साल के लिए कितनी है, दूसरी कितनी एप्लीकेशंस रिसीव हुई हैं इस साल, तीसरी ये है कि कौन से कैटेगरी में एडमिशन के लिए सबसे ज्यादा आवेदन आए हैं। Previous year cut off trend पे भी थोड़ा सा डिपेंड करता है और आखिरकार परफॉर्मेंस आपकी कैसी रही है ये तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरिट के लिए। लेकिन अगर मैं आपको बता दूं कि मतलब सेफ स्कोर जिसकी बच्चे अक्सर बात करते हैं कि सर सेफ स्कोर क्या रहना चाहिए इंटरव्यू के लिए, तो कैटेगरी वाइज अगर मैं बात करूं तो जनरल कैंडिडेट्स के लिए जो सेफ स्कोर रहने वाला है वो 120 रहने वाला है for TGT science candidates. For OBC students 118 और एससी एसटी कैंडिडेट्स कम से कम आपकी जो स्कोर है 112 होनी ही चाहिए, जिससे कि आप निश्चित हो जाएं कि हां आपको इंटरव्यू में बुलाया जा रहा है इस साल KVS TGT science के लिए। तो ये पूरी जानकारी है जिसमें आप अश्योर हो सकते हैं कि आपकी तैयारी आपके द्वारा आप शुरू कर देनी चाहिए कि नहीं, तो बिल्कुल कर देनी चाहिए। और कल से ही बैच अड्डा 24/7 की टीम आपके इस KVS इंटरव्यू के लिए लेके आ रही है, तो अपने एनरोलमेंट जल्दी से करा रहे हैं और प्रिपरेशन स्टार्ट करें। Till then, take care of yourself and stay tuned for more updates on Adda TGT PGT, a dedicated channel for your TGT and PGT preparations. Thank you.